नमस्कार दोस्तों, स्वागत करना चाहूँगी आप सभी दर्शकों का आपके अपने चैनल यूज़फुल इन्फो वर्ल्ड में। मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त harshita, जो आपके लिए लेकर आई हूँ एक बेहद ही खास वीडियो। दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे कि आज के इस वीडियो में खास बात क्या है। जैसा कि हम सभी जान रहे हैं कि आज का ये जो दौर हम फेस कर रहे हैं वो काफ़ी जद्दोजहद वाला है। ऐसे में आप अपनी बॉडी को इम्प्रूव रखने के साथ साथ इम्यूनिटी सिस्टम को भी इम्प्रूव रखने पे काफ़ी ज़्यादा जोर दे रहे हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं आपको इम्यूनिटी सिस्टम बूस्टअप करने के एक ऐसे फूड के बारे में जानकारी दूँ जिससे आप यूज़ तो करते हैं, लेकिन आपको ज़्यादा जानकारी बिल्कुल भी नहीं है कि हम ये खाकर भी हमारा इम्यूनिटी सिस्टम इम्प्रूव कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर मैं सब्जियों की बात करूँ तो उसमें आपने पालक का नाम तो सुना ही होगा। पालक खाकर आप अपने इम्यूनिटी सिस्टम को काफ़ी हद तक बढ़ा सकते हैं और आपको इसका उपयोग कैसे करना है और इसके क्या-क्या लाभ हैं, इन सभी प्रकार की जानकारियों को आज मैं अपने इस वीडियो में बताने वाली हूँ। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पालक एक हरी पत्तेदार सब्जी है जो पोषण तत्वों से युक्त है। पालक में विटामिन ए, बी, सी और विटामिन के होता है। इसके अलावा बहुत कम कैलोरीज, कैल्शियम, आयरन और बीटा कैरोटीनॉइड होते हैं। अगर आप नियमित रूप से पालक का सेवन करते हैं तो आप अपनी इम्यूनिटी को आसानी से बढ़ा सकते हैं। दरअसल यह अक्सर कहा जाता है कि पालक सबसे आसान और लाभदायक खाद्य पदार्थों में से एक है। यदि आपको लगता है कि यह सिर्फ आँखों की रोशनी बढ़ाता है तो गलत नहीं है, मगर आप में जानकारी की कमी ज़रूर है। आखिर कैसे? तो मैं आपको बता दूँ कि पालक आपकी इम्यूनिटी यानी प्रतिरक्षा के लिए सबसे अच्छे भोजन विकल्पों में से एक है। अगर आप नियमित रूप से पालक खाते हैं तो यह आपके स्वास्थ्य के लिए बेहतर हो सकता है। अब आपके मन में भी यह सवाल चल रहा होगा कि पालक आखिर कैसे और क्यों फ़ायदेमंद है, तो इसका जवाब भी जान लीजिए। पालक एक बेहतरीन मसल्स बिल्डर फूड है जो पौष्टिक विटामिन और खनिजों से भरा होता है, जिसमें फोलेट, आयरन और ल्यूटिन शामिल है। यह प्लांट बेस्ड ओमेगा थ्री का भी एक बड़ा स्रोत है। इसमें आयरन के साथ-साथ प्राकृतिक रसायनों की भी स्वस्थ खुराक भी शामिल होती है, जो एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं और रोगों और कीटाणुओं को दूर करने में मदद करते हैं। साथ ही आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप कच्चे पालक को अपने डाइट में शामिल करते हैं सैलेड के साथ, तो इसमें उपस्थित पोटेशियम और विटामिन सी निहित होता है, जो आपकी बॉडी को इम्यूनिटी काफ़ी हद तक प्रदान करता है, जो प्राकृतिक रूप से इम्यूनिटी बूस्टर है। अगर मैं आपको कई तरह से पालक का सेवन करने के अलग-अलग तरीके बता दूं तो आप अपनी डाइट में इसे ज़रूर शामिल करें तो कैसा रहेगा।
जैसे पालक स्मूदी बनाकर। अगर आप ब्रेकफास्ट में पालक स्मूदी को शामिल करते हैं तो यह आपके लिए बहुत ही अच्छा बूस्टअप तरीका है। आप नाश्ते के रूप में स्मूदी ले सकते हैं। सुबह की शुरुआत के लिए यह सबसे बेस्ट तरीकों में से एक है। यह आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करने के साथ साथ एनर्जी भी देगा। आपको बता दें कि पालक स्मूदी विटामिन और खनिजों से युक्त होते हैं। अगर आप वर्कआउट करना पसंद करते हैं तो यह आपके लिए एक बेहतरीन पोस्ट वर्कआउट रिफ्रेशर हो सकता है। सेकंड है दाल पालक। पालक का उपयोग रोज़मर्रा के भारतीय आहार में कई तरह से किया जाता है। दाल के साथ पालक का सेवन करना एक अच्छा आहार विकल्प है। चने की दाल और पालक सुपर स्वादिष्ट और स्वस्थ विकल्प है। दाल के नियमित सेवन से इम्यूनिटी बढ़ाने वाले जिंक, आयरन और इन्फ्लोसाइट्स इसमें जो मौजूद होते हैं वह आपको आपकी बॉडी के अंदर एंटीऑक्सीडेंट प्रदान करता है, जिससे आप संक्रमण से लड़ते हैं। इसके अलावा है पालक पनीर। पालक पनीर भी एक सुपर पौष्टिक भोजन है जो आपकी प्रतिरक्षा को सुपरचार्ज रखने के लिए प्रोटीन और अन्य पोषक तत्वों से युक्त होता है। यदि आप इसे स्वस्थ तरीके से बनाते हैं तो आप इसे रोज़ाना सेवन से इनकार नहीं कर सकते हैं, जिससे आपका शरीर भी स्वस्थ रहेगा। इस तरह मैंने अभी तक आपको ऐसे तीन अलग-अलग तरीके बताए हैं जिनकी सहायता से आप अपनी डाइट में पालक को शामिल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने आपको जानकारी दी कि कैसे आप अपने इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्टअप रख सकते हैं, वह भी पालक के ज़रिए। आई होप आज की यह जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो को अगर आप पसंद कर रहे हो तो अपने दोस्तों और फैमिली फ्रेंड्स में से ज़रूर से शेयर करें। और हो सकता हो कोई नए व्यूअर्स भी अगर इस चैनल में पहली बार आए हैं तो उनसे निवेदन करना चाहूँगी कि आप भी मेरे इस चैनल को छोड़कर बिल्कुल ना जाएं। उसके लिए सब्सक्राइब कर दें जल्दी से मेरे इस चैनल को और बेल आइकॉन को तो प्रेस करके ही जाएं, सो दैट जैसे ही मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत और आसानी से मिल सके। जाते जाते आप सबसे विदा लेना चाहूँगी। धन्यवाद।